हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं P K Siddhant स्वागत करता हूं आप सभी का chemistry by siddhant sir पे। डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग organometallic Chemistry में आगे चलेंगे और आज हम सीखने वाले हैं आपको म्यू। ये म्यू क्या है? जैसे हम लोगों ने ईटा सीखा था, ईटा क्या था भाई? तो ईटा था आपको कि एक मेटल, ठीक है, एक मेटल जो है वो मेटल जो ligand से वो कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये मेटल जो है वो क्या कर रहा है, ligand से कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है। जैसे यहाँ तीन कार्बन, एक दो तीन, तीन कार्बन से जुड़ा होता तो क्या होता था, ईटा थ्री हुआ करता था, ठीक है, जिसको hapticity कहते थे। लेकिन हमारे पास दूसरा टर्म है म्यू। ये म्यू जो बताएगा, ये म्यू बताएगा आपको Bridging पावर। ये बेसिकली क्या हो गया कि ये एक ligand की प्रॉपर्टी है। ये क्या है, एक ligand की प्रॉपर्टी, चाहे कोई भी ligand हो, ये एक ligand की प्रॉपर्टी हो जो बताता है कि ये एक साथ कितने मेटल से जुड़ सकता है, यानी एक साथ कितने मेटल के बीच ब्रिज बना सकता है। आप बात को समझिएगा कि हमारे पास जो ये है, ये इसका ये क्या कह रहा है कि भाई ये एक साथ कितने मेटल के बीच जुड़ सकता है, मतलब कितने मेटल के बीच ब्रिज बना सकता है। यही कहलाता है इसका क्या, ये कहलाता है इसका म्यू। अब ब्रिज तो हमेशा दो के बीच होते हैं, तो अगर अगर मान लो कोई ligand है वो दो मेटल के बीच जुड़ा हो तो उसको म्यू बोलिए चाहे म्यू टू बोलिए चाहे म्यू वन बोलिए, बात तो एक ही है ना, क्योंकि म्यू का मतलब ही है कि वो क्या कर रहा है, ब्रिज है। आप म्यू लिखिए चाहे म्यू टू लिखिए तो एक ही बात होती है, ठीक है। आप सोच के देखिए, ब्रिज, ब्रिज हमेशा दो साइड को जोड़ता है ना, तो ये अगर ना भी बोला जाए तब भी कंफर्म है कि ब्रिज का काम है दो साइड को जोड़ना। लेकिन ऐसा नहीं कि दो ही साइड को जोड़ता है, कभी-कभी ऐसे जैसे रोड होते हैं, एक रोड इधर जा रहा है, एक रोड इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, और हमने एक ब्रिज बना दिया इस तरह से। हमने क्या किया, किस तरह से ब्रिज बना दिया, लोग इधर से चाहे इधर चले जाएं, इधर से इधर चले जाएं, इधर से चले जाएं, है ना, इस टाइप के रोड होते हैं ना। तो ये भी आपका ब्रिज है, लेकिन ये नॉर्मल ब्रिज नहीं है, बताना पड़ेगा कि हाँ भाई यहाँ जो ब्रिज है वो तीन साइड को जोड़ रहा है। लेकिन दो साइड को जोड़ने वाला ब्रिज ऑटोमेटिकली म्यू ही लिखा जाएगा, म्यू टू लिखने की कोई नीड नहीं है, क्योंकि ब्रिज का मतलब ही होता है कि वो क्या कर रहा है, दो साइड को जोड़ रहा है आपस में। समझ रहे बात को? चलिए ठीक है। तो अब यहाँ पर हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं भाई कि हमने बोला कि आपके पास जो ब्रिज है, सपोज कीजिए हमने लिखा म्यू टू एक्स, ठीक है। तो म्यू टू एक्स का मतलब होगा कि जो एक्स है ये दो मेटल के बीच क्या कर रहा है, इस तरह से ब्रिज बना रहा है, ठीक है। ये क्या कर रहा है, इसके बीच में ब्रिज बना रहा है, यानी कि म्यू लिखिए या म्यू टू लिखिए, बात एक ही है।
सपोज कीजिए आपके पास जैसे M है, ये X है और एक और M है, ठीक है, M है और एक X है और एक M है। तो ये आपको कंफर्म रखिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि सपोज कीजिए यहाँ पर एक मेटल और X के बीच जो है क्या कर रहा है, एक, एक तो कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है जहाँ पर चार्ज का ट्रांसफर होगा, इस X पे माइनस है तो इस मेटल पे प्लस होगा, लेकिन ये अब लोन पेयर से इसको जोड़ रहा है तो इस पर कोई चार्ज नहीं होगा क्योंकि इसके लिए इस पर कोई चार्ज नहीं है। आप बात नहीं समझ रहे हैं। सपोज कीजिए कि ये मेटल है, मेटल से एक क्लोरीन जुड़ गया सपोज कीजिए। अब क्लोरीन के कारण क्या होगा, ये तो सिंकोवलेंट है तो यहाँ पे प्लस आएगा, यहाँ पे माइनस आएगा, लेकिन इसके पास लोन पेयर अभी और भी है, इसके पास लोन पेयर अभी और भी है, तो ये क्या करेगा ना, ये इस तरह से आपको एक मेटल से जुड़ जाएगा, ये भी क्या करेगा मेटल से जुड़ जाएगा, और ये भी क्या करेगा कि एक आपको मेटल से जुड़ जाएगा। तो ये इस तरह से क्या कर सकते हैं, मेटल से जुड़ सकते हैं। तो ये क्या हो गया आपको, तो ये कहलाएगा सर, ये जो हो गया म्यू फोर हो गया। क्या हो गया ये म्यू फोर, मतलब ये चार मेटल के बीच क्या बना रहा है, Bridging बना रहा है। ये क्या कर रहा है, ये आपको चार मेटल के बीच में क्या कर रहा है, आपको Bridging बना रहा है। हाँ, ईटा अभी भी वन ही है, ईटा क्या हो गया अभी भी वन ही है, क्योंकि मेटल को इलेक्ट्रॉन देने के लिए, जो एक मेटल को इलेक्ट्रॉन देने के लिए ligand सिर्फ अपने एक साइड को यूज कर रहा है, तो क्या हो गया वहां पर, तो वो क्या हो गया आपको ईटा वन ही हो गया। लेकिन यहाँ पर म्यू क्या हो गया, तो म्यू आपका क्या हो गया, म्यू फोर आ गया यहाँ पर। आई बात समझ में। सपोज कीजिए जैसे आपके पास हो गया हमारे पास एच बी एच, यहाँ देखिए एच, यहाँ पे एच, यहाँ यहाँ ये रहा बी और ये रहा एच और ये रहा एच। अब जरा गौर से देखिए यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ देखिए इसको देखिए ये क्या हो गया, म्यू टू आया है। यहाँ भी देखिए ये म्यू टू आया है, गौर से देखिए, क्योंकि एक हाइड्रोजन यहाँ दो मेटल के साथ, दो मेटल या दो आपको जो सेंट्रल एटम है बोरॉन उसके साथ जुड़ा, उसी तरह ये हाइड्रोजन भी क्या हो गया दो के साथ जुड़ा हुआ है। तो दोनों ही हाइड्रोजन को म्यू टू बोलिए या ओनली म्यू बोल दीजिए, क्योंकि म्यू और म्यू टू तो क्या हो गए एक ही चीज़ है ना। या सपोज कीजिए आपके पास ऐसे है आयरन, यहाँ भी एक आयरन है, यहाँ है एस सिस्टीन, यहाँ भी है एस सिस्टीन, ठीक है, यहाँ भी एक आपके पास क्या है एस सिस्टीन, यहाँ भी आपके पास क्या है एस सिस्टीन, और यहाँ रहा सल्फर सल्फर, यहाँ भी एक रहा सल्फर सल्फर। आप चाहिए तो इसको ऐसे, ये तो F E two S two है, आप ऐसे दिखा दीजिए, एक को डार्क करके दिखा दीजिए, दूसरे को क्या कर दीजिए लाइट कर दीजिए, ताकि पता चले कि हाँ सर यहाँ पर क्या हो गया अप डाउन है। तो कायदे से ये क्या हो गया, ये F E two S two है, इस सिस्टीन को काउंट नहीं किया जाएगा, ये दो एफ ई और ये दो सल्फर को काउंट किया जाएगा। ये F E two S two क्या हो गया आपको प्रोटीन हो गया, आयरन सल्फर प्रोटीन, जिसका काम नाइट्रोजन फिक्सेशन में होता है। इसके अलावा एक और एग्जांपल देख सकते हैं आप, जैसे कि हमने ऐसे बनाया, ये देखिए एफ ई है, एस है, एस एफ ई, जैसे यहाँ पर है आपको S F E F E S, ये ऐसे जुड़ा है, गौर से देखिए, ऐसे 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 और ये ऐसे। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हो गया कि गौर से देखिए, ये जो आय, ये जो सल्फर है, ये सल्फर कितने साइड से जुड़ रहा है, ये सल्फर तीन मेटल को ब्रिज कर रहा है। ये जो सल्फर है ये एक इस आयरन को ब्रिज कर रहा है, एक इस आयरन को ब्रिज कर रहा है और इस आयरन को ब्रिज कर रहा है। तो ये क्या हो गया, ये कहलाएगा म्यू थ्री। क्या कहलाएगा ये, तो ये कहलाएगा म्यू थ्री, ठीक है। हाँ, लेकिन सब ईटा वन ही है, ईटा फाइव नहीं है कोई, सब ईटा क्या है, ईटा वन ही है। गौर से देखिए, ये सब ईटा वन है, क्योंकि ligand जो है एक मेटल को इलेक्ट्रॉन देने के लिए एक साइड को यूज कर रहा है। अगर यही ligand अगर ऐसा होता कि वो क्या करता, मेटल को इलेक्ट्रॉन देने के लिए दो साइड को यूज करता, तब ना ईटा टू होता आपको। लेकिन यहाँ तो क्या कर रहा है, एक ligand मेटल को एक ही साइड से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो वो क्या हो गया आपको ईटा वन हो गया, ठीक है। चलिए ओके, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पर आपने देखा भाई, एक और एग्जांपल लेते हैं। जैसे हमारे पास एक एग्जांपल है सी एस थ्री, जैसे हमारे पास है C S three A L, एक और सी एस थ्री है, यहाँ भी सी एस थ्री है, यहाँ भी सी एस थ्री है, यहाँ पे ऐसे करके एल्युमिनियम है, और एल्युमिनियम से यहाँ कौन है, यहाँ सी एस थ्री, और यहाँ भी क्या है, एक और सी एस थ्री। तो ये जो हो गया, ये वाले जो हाइड्रोजन हो गए, ये, ये जो मिथाइल हो गए, ये क्या हो गया आपको, ये Terminal हो गया ना, Terminal, ये क्या हो गया, Terminal आर हो गया। एल्काइल क्या हो गया, Terminal हो गया। कायदे से तो ईटा वन है, लेकिन ये वाले का क्या हो गया, ये तो ईटा नहीं होगा ना, इसका तो क्या होगा, ये आपको कायदे सभी ईटा वन ही है, क्योंकि एक ligand मेटल को इलेक्ट्रॉन देने के लिए एक ही साइड का यूज कर रहा है, तो ईटा वन ही हुआ। लेकिन गौर से देखिए ये क्या कर रहा है, bridging बना रहा है, तो जब bridging बनाएगा तो क्या हो गया, यहाँ पर म्यू टू हो गया। अब आप बोलोगे सर चूंकि सी एस थ्री है सर तो जुड़ा तो एक ही साइड से होगा, तो प्लस वन तो इसी के, इसके लिए इधर ही आएगा, इसके लिए तो यहाँ जीरो आएगा। लेकिन फिर ये क्या हो गया, ये इस, इसके लिए ये वाला आया है इस पर, तो इस पर प्लस वन, इसके लिए ये क्या हो गया, जीरो हो गया, है ना। अब बाकी इधर से ये भी खींच रहा है, इधर से भी खींच रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है इस पर एल्यूमिनियम पे क्या हो गया, प्लस थ्री, इस एल्यूमिनियम पे भी क्या हो गया, ओवरऑल प्लस थ्री ही हुआ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से। देखो जैसे कि एग्जाम्पल देखो, C S three L I, फिर यहाँ पे हो गया L I C S three, ऐसे ले लो, फिर ले लो यहाँ पर L I C S three C S three L I. जरा गौर से देखो इसमें क्या हो गया, ये देखो तो ये जो सी एस थ्री है, ऑब्वियस सी बात है सी एस थ्री एल आई ये सबसे जुड़ा हुआ है, भले ये क्या हो गया सी एस थ्री तीन मेटल से जुड़ा हुआ है, तो क्या हो गया म्यू थ्री। लेकिन इलेक्ट्रॉन तो सिर्फ एक ही को देगा ना, ऐसा थोड़ी कि सबको देगा। इलेक्ट्रॉन तो कोई क्या करेगा, ये सब किसी एक को ही देगा। जैसे ये देखो ये इसको दिया, मतलब ये इससे कि लिया नहीं, ये इससे लिया, उसी तरह ये इससे लेगा। उसी तरह मान लो क्या कर रहा है कि ये जो है ये इससे खींच रहा है इलेक्ट्रॉन, या मान लो ये जो सी एस थ्री है ये वाला क्या कर रहा है, इससे इलेक्ट्रॉन खींच रहा है ये वाला।
ठीक है। तो इस तरह से क्या हो गया कि ये सब एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, सब एक दूसरे से आपको यहाँ पर ये एक दूसरे सबको जुड़े हुए हैं। अब यहाँ पर गौर से देखिए जो सी एच थ्री है वो तीन मेटल से जुड़ा है, तो इसलिए क्या हो गया म्यू थ्री। हाँ ईटा तो वन ही होगा क्योंकि एक मिथाइल एक लिथियम को इलेक्ट्रॉन देने के लिए एक ही साइट का यूज कर रहा है, तो क्या हो गया ये, ये ईटा वन ही हो गया। अब जैसे देखिए ये रहा आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ और ये मिथाइल, ये इसको इस तरह क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो सी ओ मान लो इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है। अब हालांकि ये मेटल नहीं है लेकिन ये इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो क्या हो जाएगा, ईटा वन ही हो जाएगा, और bridging वगैरह जैसा कुछ है नहीं। अच्छा देखो यहाँ मेटल है, यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ एक और मेटल है, तो क्या हो गया गौर से देखिए तो ये तो मेटल के लिए क्या हो गया म्यू टू हो गया, ये क्या हो गया म्यू टू सी ओ। अच्छा देखो ये सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे मेटल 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 ऐसे है, ये ऐसे ऐसे और ऐसे, तो क्या हो गया गौर से देखिए तो यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है और यहाँ पर क्या हो गया आपको म्यू थ्री सी ओ, क्या हो गया यहाँ पर, तो ये आपका म्यू थ्री सी ओ हो गया। ठीक है, आई बात समझ में। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब हम लोग देखेंगे 18 इलेक्ट्रॉन रूल। ठीक है, नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा 18 इलेक्ट्रॉन रूल। अब ये 18 इलेक्ट्रॉन रूल कैसे काम करता है, तो 18 इलेक्ट्रॉन रूल या इसी को हम लोग बोलते हैं लेविस डॉट स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं इसी को हम लोग, इसी को बोलते हैं लेविस डॉट स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं इसको, इसी को बोलते हैं लेविस डॉट स्ट्रक्चर। ये लेविस डॉट स्ट्रक्चर कैसे काम करेगा गौर से देखिए तो ये हो गया आपके पास, जैसे आपके पास सी, ये जैसे सी एच फोर होता है तो सी एच फोर में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है, आठ इलेक्ट्रॉन। तो हमारे आठ इलेक्ट्रॉन जैसे ही पहुंचा तो कंपाउंड क्या हो गया, ऑक्टेट हो गया, और वो क्या हो गया, स्टेबल हो गया। लेकिन OMC आठ नहीं, OMC अठारह पे चलता है। OMC जो है 18 इलेक्ट्रॉन को फॉलो करता है। अब 18 इलेक्ट्रॉन को कैसे फॉलो करेगा, ठीक है, तो समझिएगा बात को। जैसे कि हमने क्या बोला कि हमने गौर से देखिए कि हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले आगे बढ़ते हैं, 18 इलेक्ट्रॉन रूल है, तो क्या पढ़ा मैंने कि भाई valence electron of elect of metal, गौर से देखिए, valence electron of metal plus electron donated by plus minus ligand. क्या मतलब है इसका कि चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, ठीक है। और उसके बाद क्या हो गया, नहीं इसको ऐसे नहीं लिखिए, इसको ऐसे मत लिखिए, हाँ देखिए इलेक्ट्रॉन डोनेटेड बाय क्या, ligand और प्लस माइनस क्या आपको चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर, और ये सब जुड़ के कितना हो जाना चाहिए, 18 हो जाना चाहिए। क्या मतलब है इस बात का, मेरे कहने का मतलब है कि आपके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो चाहिए, होने चाहिए आपको, इलेक्ट्रॉन डोनेट बाय ligand होने चाहिए, डोनेटेड बाय ligand, और साथ में प्लस माइनस चार्ज होने चाहिए, और ये सभी जुड़ के कितने हो जाने चाहिए आपके पास, 18 हो जाने चाहिए। ये सब जुड़ के कितने हो जाने चाहिए आपको, सब जुड़ के यहाँ पर 18 हो जाने चाहिए। ओके, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑफ मेटल से इस टाइप का केस है हमारे पास, जरा गौर से देखेंगे। आपको जो है हम एक एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि हमारे पास हो गया, सपोज कीजिए C S three M N C O whole five, एक एग्जांपल देखते हैं। अब एग्जाम जरा चेक कीजिए तो कि भाई सी ओ कितना इलेक्ट्रॉन होता है, सी ओ के पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है, सी ओ के पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। अच्छा, सी एस थ्री के पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है, सी एस थ्री के पास आपको सर एक इलेक्ट्रॉन होता है। सर हम ऑक्सीडेशन स्टेट के बिहाफ पे नहीं कर रहे हैं, अगर हम सी एस थ्री पे माइनस मानेंगे तो हमें मैग्नीज का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना पड़ेगा, वो मान लो प्लस वन निकलेगा, तो मैग्नीज में अगर एस टू डी फाइव है तो हमें क्या करना उसका एस वन निकालना पड़ेगा। मेरी बात समझ रहे हैं बच्चे लोग? अगर आप यहाँ पर दो तरीका, या तो आप ऐसे मान लो C S three plus, sorry C S three minus M N plus, और तब जाके आप क्या देखो सी ओ फाइव। अगर ऐसा आप चेक करोगे तो क्या निकलेगा, आप बोलोगे सर सी एस थ्री पे क्या हो गया, माइनस है, तो माइनस के पास क्या दो इलेक्ट्रॉन होता है, हमने ठीक है दो इलेक्ट्रॉन। सर मैग्नीज पे प्लस है तो मैग्नीज प्लस का क्या मतलब, sir S two D five होता है मैग्नीज, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो S two S one D five हो गया, मतलब छः यहाँ हो गया। और सी ओ के पास दो इलेक्ट्रॉन होते थे तो सर पाँच दूनी दस, तो कितने हो गए अट्ठारह हो गए। एक तरीका ये है, और दूसरा तरीका क्या है मेरे पास, दूसरा तरीका ये है कि हम इसका ऑक्सीडेशन स्टेट ना निकालें, हम ये अज्यूम करें कि मिथाइल कितने बॉन्ड बनाता है, एक बॉन्ड। हम इस बात को मान के चलें। अगर हम ऐसा मानेंगे तो क्या देखेंगे, मिथाइल का एक बॉन्ड है तो एक, ठीक है। मैग्नीज के पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है, मैग्नीज के पास एस टू डी फाइव है, मतलब एस टू डी फाइव बोले तो सात इलेक्ट्रॉन है। और सी ओ के पास कितने हो गए, पाँच दूनी दस, तो दस हो गए, तब भी क्या हो गया, अठारह हो गया। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप नेगेटिव पॉजिटिव गिनेंगे तो आपको क्या करना होगा, फिर अगर इस पर निगेटिव मानेंगे तो इस पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट आया होगा उस ऑक्सीडेशन स्टेट के हिसाब से क्या होगा, अगर मैग्नीज एस टू डी फाइव होता है उसमें इलेक्ट्रॉन घटाना होगा। लेकिन अगर आप प्लस माइनस नहीं मानते हैं, सिर्फ ये मानते हैं कि बॉन्ड कितना बना, एक बॉन्ड के लिए एक, तो आपको मैग्नीज का भी क्या करेंगे, मैग्नीज के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, एस टू डी फाइव यानी सात इलेक्ट्रॉन है, और सी ओ के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, पाँच दूनी दस है, तो आपके पास टोटल कितने हो गए आपको अट्ठारह इलेक्ट्रॉन हो गए। ठीक है, समझ गए बात को। चलिए, तो ये जो है आपको ये जो कंपाउंड है, ये कंपाउंड क्या हो गया आपको, स्टेबल हो गया, क्योंकि इसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, अठारह हो गए। ओके, जैसे कि हम बात करते हैं C P two F E, C P two F E. अब या तो आप बात कीजिएगा भाई C P two F E है तो C P two F E में क्या करेंगे, गौर से देखो ये एफ ई है, ये सी पी है, ये क्या हो गया आपको सी पी हो गया। अब अगर इसके पास आपको F E C P two F E है तो आप इसको पूरा क्यों देखना, आपको पूरा देखे क्या मतलब, आपको एक बॉन्ड से मतलब है ना। गौर से देखिए आपको यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तो एक बॉन्ड यहाँ बन रहा है। देखिए यहाँ पर कितना बॉन्ड बन रहा है, तो यहाँ पर आपके पास क्या कर रहा है, एक बॉन्ड बन रहा है। यहाँ भी देखिए एक बॉन्ड। सिंपल सोचिए, आप ऑक्सीडेशन में जाइएगा एकदम बुरी तरह फंसीएगा, एकदम बिल्कुल पटक के मारेगा ये टॉपिक आपको। ठीक है, सब लोग क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड से यूज करते हैं। हम ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड यूज नहीं करेंगे, हम यहाँ पर क्या N A M method, neutral atom method use करेंगे। ठीक है, मैंने क्या कहा कि यहाँ इसको निकालने का, 18 इलेक्ट्रॉन निकालने का दो तरीका, या तो आप ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड से जाइए या तो न्यूट्रल एटम मेथड से जाइए। यकीन मानिए न्यूट्रल एटम मेथड बहुत आसान है।
ठीक है, चलिए आपने बोला कि सर सीपी एक बॉन्ड बनाता है, कोई कोऑर्डिनेट बॉन्ड नहीं है, सीपी सीपी एक बॉन्ड इसके लिए, एक बॉन्ड इसके लिए। और आयरन पे क्या हो गया सर, एस टू डी सिक्स होता है। एस टू डी सिक्स मतलब क्या हो गया, आठ। इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, दस इलेक्ट्रॉन हो गए। कितने इलेक्ट्रॉन हो गए इसके पास, तो आप बोलोगे सर इसके पास क्या हो गए, इसके पास आपके पास दस इलेक्ट्रॉन हो गए। ठीक है, लेकिन भाई अगर इसी में क्या करेंगे, गौर से देखिए, अगर ये ऐसे सीपी को, ये तो तरीका तब था ना जब ये ऐसे होता। सपोज कीजिए कि जब ये ऐसे था आयरन, देखिए ये तब काम करता जब आप ऐसे ऐसे लेके चलते, ये वाला। लेकिन आपको तो पता है कि हम ऐसे लेके चलते नहीं, हम तो ऐसे बनाते हैं, ये एफ ई और ये ऐसे है, तो आपको तो पता है कि हम ऐसा बनाते हैं। अगर ऐसा बनाते हैं तो क्या होगा, देखो तो आयरन पे कितना हो गया, इस पे इसके लिए पांच बॉन्ड, ये ये एक बॉन्ड नहीं है, यहाँ पांचों से जुड़ा हुआ है, तो क्या हो गया पाँच, इसके लिए भी कितना हो गया आपको पाँच, और आयरन पे क्या हो गया एस टू डी एट, तो ये आठ, तो क्या हो गया पाँच पाँच दस आठ अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। बोलो हाँ या ना। तो इस तरह से क्या देखा हमने, C P two P five पे, C P to F E पे कितने हो गए हमारे पास, अट्ठारह इलेक्ट्रॉन हो गए, क्योंकि एक सी पी क्या कर रहा है, पांच जगह से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो क्या कर रहा है उसको, उसका हमारा क्या हो गया, उसका उसके इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, पाँच हो गए। ठीक है, तो क्या हो गया आपको, क्योंकि आपको पता है ना कि भाई ऐसे अगर एफ ई है, इसका मतलब अगर पांचों दे रहा है, इसका मतलब ऐसे हुआ ना, ये भी दे रहा है, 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 है ना। उसी तरह से नीचे अगर एफ ई है तो उसका मतलब भी तो यही हुआ ना, मान लो ये ऐसे था, इसका मतलब ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है और ये भी दे रहा है। आई बात समझ में? ठीक है, चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। हम सब नेम मेथड पढ़ रहे हैं। जैसे हमारे पास एग्जांपल है C P F E C O whole two, C P F E C O whole two, C P F E C O whole two कैसे निकालेंगे भाई? आपको पता सी पी के लिए पाँच, सॉरी सी पी के लिए पाँच, एफ ई के लिए S two D eight, S two D six आठ हो गया, और सी ओ के लिए क्या हो गया भाई, सी ओ के लिए दो है तो दो, क्या हो गया, चार हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया देखो तो आठ पाँच तेरह और देखो ना आठ चार बारह, बारह पाँच सत्रह। इसका मतलब ये है कि ये स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, तो आपको ये स्ट्रक्चर आपको क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेगा। ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन लेगा, यानी कि आप इसको सोडियम से इलेक्ट्रॉन दे दीजिए। अगर सोडियम से इलेक्ट्रॉन दे देते हैं तब ये क्या हो जाएगा, Na आपको C P F E C O whole two, यानी कि एन ए पे प्लस और यहाँ माइनस। अब अगर यहाँ माइनस हो गया तब जोड़ के देख लीजिए, मैंने क्या कहा था कि अगर प्लस माइनस चार्ज, अगर माइनस चार्ज होगा तो जोड़ देना, प्लस चार्ज होगा तो घटा देना। अब चूंकि माइनस आ गया है देखो तो क्या हो जाएगा, देखो ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं निकालना है कि उस माइनस को बाहर रखिएगा। अब क्या हो जाएगा, यहाँ चेक करो, सी पी के लिए पाँच, एफ ई के लिए क्या हो गया आपको, एफ ई के लिए एस टू डी सिक्स आठ, सी ओ के लिए दो दूनी चार और एक माइनस एक्स्ट्रा है तो minus one is equal to minus, मतलब वो माइनस है तो प्लस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा, जो प्लस होता तो माइनस हो जाता। ठीक है, तो क्या हो गया देखो ना यहाँ फॉर्मूला चेक करो, देखो ना क्या फॉर्मूला है, यहाँ पर है ना फॉर्मूला आपके पास, देखो देखो है ना, ओहो देखो ना वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑफ मेटल, देखो plus electron donated by ligand और plus minus charge on coordinate sphere. अरे भाई साहब आपको इलेक्ट्रॉन जोड़ना है तो जो माइनस आया तो माइनस का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रॉन आया हुआ है, और प्लस का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रॉन गया हुआ है। तो इसलिए आपके पास क्या है फॉर्मूला, आपके पास अगर प्लस माइनस आएगा तो आपको क्या है माइनस होगा, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन आया हुआ है, उसको प्लस कर दो, और अगर प्लस आया इसका मतलब क्या इलेक्ट्रॉन गया हुआ है तो उसको क्या कर दो, माइनस कर दो। तो पाँच प्लस आठ प्लस चार प्लस एक कितना हो गया आपको, आठ पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह एक क्या हो गया आपको अट्ठारह। आई बात समझ में? चलो वेरी गुड। दूसरा ये एक नंबर था, दूसरा नंबर कौन है देखो तो C P two C O. अब C P to C O है तो ये सी ओ ऑब्वियस बात है कार्बोनाइल नहीं होगा, ये कोबाल्ट है तभी तो, अदरवाइज दो ligand एक साथ क्या करेगा। तो C P to C O है तो भाई क्या करोगे, सी पी के लिए पाँच गुना दो, कोबाल्ट क्या हो गया, कोबाल्ट एस टू डी से क्या होता है, एस टू डी सेवन होता है ना, क्या एस टू डी सेवन होता है। एस टू डी सेवन का मतलब क्या हो गया आपको, एस टू डी सेवन मतलब नाइन हुआ ना, सोच के देखो आयरन के पास एस टू डी सिक्स होता है और कोबाल्ट क्या होता है एस टू डी सेवन होता है। तो क्या हो गया सात दो नौ पाँच दूनी दस, तो ये क्या हो गया आपको उन्नीस हो गया। इसका मतलब है कि यहाँ पर आपको क्या हो गया, एक आपको कोई चार्ज लाना पड़ेगा, आपको कोई एक्स माइनस लाना होगा ताकि क्या हो सके आपको इस तरह से C P to C O यहाँ प्लस और यहाँ पे क्या हो सके एक्स माइनस इस तरह आ सके, ताकि क्या हो जाए। अब ये सी पी टू का मतलब क्या हो गया पाँच दूनी दस, सी ओ के लिए क्या हो जाए कोबाल्ट के लिए नौ, और साथ में क्या हो ये प्लस है तो इसका मतलब क्या करना होगा माइनस करना होगा। उसको क्यों देख रहे हो, ठीक है, आपको इसके पास कॉम्प्लेक्स स्फीयर को देखना है ना। तो क्या हो गया गौर देखो तो पाँच दूनी दस, दस नौ उन्नीस और माइनस एक बराबर अट्ठारह हुए, अठारह इलेक्ट्रॉन। आई बात समझ में? चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं, नंबर तीन पे आ जाओ। नंबर तीन पे आ जाओ, गौर से देखो इसी चीज़ को C P two C O plus दे दिया है भाई, तो हो यही तो चीज़ बताई मैंने अभी आपको, यही तो बताया ना मैंने आपको। चलो चौथा देखते हैं, वी सी ओ हॉल सिक्स, निकालो इसका 18 इलेक्ट्रॉन। भाई वी है स्कैंडियम टिटेनियम वेनेडियम, यानी एस टू डी थ्री है ना भाई, scandium S two D one, titanium S two D two, उसको वेनेडियम एस टू डी थ्री। तो एस टू डी थ्री का मतलब क्या हो गया आपके पास, तो पाँच यहाँ हो गया और छः दूनी बारह हो गया, तो कितना हो गया बारह पाँच सत्रह हो गया। इसका मतलब ये है कि इसको एक मेटल दे दो, सोडियम पोटेशियम कुछ भी दे दो, तो क्या लग जाएगा K V C O whole six minus, यानी के प्लस और ये माइनस। तो देखो तो ये बारह पाँच था सत्रह, एक जो माइनस आया वो माइनस यहाँ जुड़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा पाँच प्लस बारह प्लस एक बराबर कितना हो गया आपको अट्ठारह हो गया। बोलिए आई बात समझ में? चलिए वेरी गुड। एक नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं हम।
नंबर पाँच, नंबर पाँच नेक्स्ट एग्जांपल देखिए हमारा, देखिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा नंबर पाँच में क्या हो गया, सी पी टू रुथेनियम। अगर C P two R U है तो क्या मतलब है इसका, देखिए तो भाई सी पी टू मतलब क्या हो गया आपको, सी पी टू पाँच दूनी दस, और रुथेनियम क्या होता है, रुथेनियम किस में आता है, आयरन के नीचे आता है। रुथेनियम कहाँ आता है, आयरन के नीचे आता है ना, आयरन रुथेनियम ऑस्मियम एक साथ आते हैं। तो आयरन क्या एस टू डी सिक्स हो गया, तो एस टू डी सिक्स मतलब आठ हो गए, बताओ अठारह हुआ है कि नहीं। उसी तरह से क्या बना है आपको, मान लो V C O six minus हो गया, तो अभी तो जस्ट बताया वी सी ओ सिक्स है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन दे दी तो क्या हो जाएगा, वी सी ओ सिक्स माइनस हो जाएगा। ओके, जैसे कि आपके पास एक एग्जांपल दिया है, ठीक है, इसका आपको एटीन इलेक्ट्रॉन निकालना है, स्ट्रक्चर बना के आपको दिया है, ठीक है। ये है आपको Grubbs catalyst, R U C H P H P C Y three P C Y three और यहाँ सी एल सी एल, ठीक है, ये दिया है आपको। अब अगर ये दिया तो जरा इसका जोड़ते हैं इलेक्ट्रॉन कितना हो रहा है, गौर से देखो तो ये रुथेनियम हो गया, रुथेनियम का कितना एस टू डी सिक्स होता है, रुथेनियम का आठ, एक क्लोरीन एक क्लोरीन दो बॉन्ड। फिर ये देखो इसका इसका कोई वैल्यू नहीं है, ये ऐसे इलेक्ट्रॉन नहीं दे रहा है, ये क्या कर ऐसे इलेक्ट्रॉन नहीं देगा क्योंकि ये एक बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन नहीं दे रहा है, ये कोऑर्डिनेट करके दे रहा है। तो जो कोऑर्डिनेट करके देगा वो कितना इलेक्ट्रॉन देगा, वो दो इलेक्ट्रॉन देगा। रुक जाइए, तो क्या हो गया आठ, एक एक बॉन्ड से दो दस, यहाँ भी दो बॉन्ड है तो क्या हो गया दो बारह, और ये देखिए दो दूनी चार। देखिए इसको क्यों काउंट कर रहे हैं हम, रुथेनियम से ये थोड़ी जुड़ा हुआ है, इसको क्यों देखना, एक एक दो बॉन्ड से जोड़ दिए तो आठ दो दस, दस दो बारह और बारह चार क्या हो गया आपको सोलह। तो इस तरह से कितने इलेक्ट्रॉन हो गए आपके पास, ये सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन हो गए। कितने हो गए, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन हो गए। देखिए हाँ ये बात भी समझना होगा, जो एटीन है वही स्टेबल है, सिक्सटीन है चाहे ट्वेंटी है नाइनटीन है सेवनटीन है, वो सब स्टेबल नहीं है, वो सब क्या हो गया रिएक्टिव हो गया। तो आप कह सकते हैं कि सर ये क्या हो गया आपको, ये जो है रिएक्टिव है। मतलब रिएक्टिव है तभी तो रिएक्शन करता है, जो ग्रब्स कैटलिस्ट है, अगर रिएक्टिव ही नहीं होता तो काम हमारे किस काम का था, तो रिएक्टिव है तभी तो हमारे काम का है। चलो दूसरा देखते हैं क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है, ये ऐसे यहाँ यहाँ पे आया F E C L C O C O, यहाँ देखो तो अगर ऐसा है आपके पास तो क्या होगा, गौर से देखिए तो आपके पास यहाँ क्या हुआ, आप बोलोगे सर इसके लिए सीपी के लिए कितना जोड़ोगे, पाँच जोड़ोगे, हम लोग बिल्कुल जोड़ेंगे पाँच, ठीक है। अच्छा सर ये एक एक बॉन्ड है तो एक क्यों जोड़ो, सर ये दो दूनी चार है इसको भी जोड़ लो, और सर आयरन के लिए एस टू डी सिक्स है तो सर आठ हो गया, तो कितना हो गया देखो तो पाँच एक छः चार दस आठ अट्ठारह, बोलो हुआ एटीन इलेक्ट्रॉन, हाँ हो गया ना। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जोड़ सकते हैं। चलो कोई ना, एक और एग्जाम्पल देखो, सपोज कर आपके पास इस तरह से दिया हुआ है यहाँ ऐसे, ये रुथेनियम है, ये पी पी एस थ्री है, ये सी ओ है और यहाँ भी पी पी एस थ्री है। जोड़ो इलेक्ट्रॉन कितना हो गया, इसका कितना इलेक्ट्रॉन दिख रहा है आपको, यहाँ तो तीन दिख रहा है इस पर, इसके कारण तीन, पी पी एस थ्री में दो, पी पी एस थ्री में दो, सी ओ में दो, और रुथेनियम में कितना एस टू डी सिक्स, तो आठ। तो देखो कितना हो, तीन दो पाँच दो सात दो नौ, नौ आठ सत्रह, बताओ, है ना। और अगर यहाँ पर क्या किया सत्रह है, यहाँ पर आपको क्या किया, यहाँ पर आपको सपोज करो प्लस दे दे, तो प्लस को तो घटाना होगा ना, तो और घट के क्या हो जाएगा, अब ये सोलह हो जाएगा। बोलो आई बात समझ में क्या, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर एक नई एक और एक आपको नई चीज़ भी सीखनी है। यहाँ पर आपको नाइट्रोसाइल के बारे में सीखना है, आपको सीखना है नाइट्रोसाइल के बारे में। कैसा होता है नाइट्रोसाइल, ये होता है नाइट्रोसाइल, ये एन ट्रिपल बॉन्ड ओ। तो जब अगर नाइट्रोसाइल इस तरह का हो, ठीक है, लीनियर, आपके पास क्या हो गया, आपके पास अगर लीनियर नाइट्रोसाइल हो, और एक तो ये ये क्या हो गया आपको, ये हो गया लीनियर, और एक नाइट्रोसाइल क्या हो सकता है आपके पास बेंट, मतलब M N double bond O. तो आपके पास एक लीनियर हो सकता है और क्या हो सकता है आपके पास एक बेंट हो सकता है। देखो ना, एक लीनियर हो गया और आपके पास क्या हो गया, एक बेंट हो गया। भाई साहब जब लीनियर हो गया तो गौर देखो, एक दो तीन, तीन बॉन्ड बना चुका तो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन बचा, एक लोन पेयर बचा था, सीधा दे दिया तो लीनियर हो गया। लेकिन इसके पास क्या था, गौर देखो कि ये क्या कर रहा है, आपके पास दो से ये इलेक्ट्रॉन यहाँ दे रहा है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन यूज करेगा और एक लोन पेयर आपको इधर आ जाएगा, इसलिए ये क्या हो गया आपको बेंट हो गया। तो जरा गौर से देखिए कि इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ जब लीनियर की बात आ रही है तो लीनियर में कितना इलेक्ट्रॉन दे रहा है आपको, देखिए तो लीनियर में आपको जब लीनियर की बात कर रहे हैं तो लीनियर में क्या कर रहा है, नाइट्रोजन में क्या कर रहा है यहाँ पर आपको, तो ये आपको बॉन्ड बना रहा है। गौर से देखिए इस तरह से इसका बॉन्ड बना हुआ है, और आपको बेंट में क्या हो गया कि बेंट में आपको इस तरह का बॉन्ड बना हुआ है। आपको ये बात समझ में आनी पड़ेगी कि लीनियर में क्या होता है। आप पहले थोड़ा खेल को और समझो अच्छे से। देखो ये रहा मेटल, ये रहा एन, ये रहा ओ, ठीक है। आपको पता है कि ओ के पास क्या होता है, लोन पेयर होता है। वो ओ क्या करता है ना, आपको पता है, देखो जैसे इसने क्या किया कि ये यहाँ पर आपको ये इस तरह से घुमा हुआ होता है लीनियर में, जिसके कारण क्या बनता है, एन डबल बॉन्ड ओ तो था ही, एक ऐसे भी इलेक्ट्रॉन आ गया है। तो इस नाइट्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन बचा है, इसी नाइट्रोजन के पास गौर से देखो तो यहाँ पर इस नाइट्रोजन के पास आपके पास दो और एक, इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन बचा। देखो बॉन्ड दो ही बना है, एक ऑक्सीजन यहाँ से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो इसके नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन बचे हैं, तीन। इसका मतलब ये जो नाइट्रोजन है ये जब किसी मेटल से जुड़ेगा तो ये मेटल को कितने इलेक्ट्रॉन देगा, तीन इलेक्ट्रॉन। देखो ये मेटल को कितना इलेक्ट्रॉन देगा, तीन इलेक्ट्रॉन देगा। लेकिन क्योंकि आपको पता है कि ये वाला बॉन्ड क्या होता है, ये ऑक्सीजन क्या करता है, नाइट्रोजन की तरफ पुश करता है। लेकिन ये वाला जो एनओ है इसमें क्या होगा, इसमें ऐसा कुछ नहीं होता, ये डबल बॉन्ड ओ है, एक इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे क्या हो गया, एक लोन पेयर है। तो इस केस में नाइट्रोजन क्या करता है, ये सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन देता है। तो ये क्या करता है, ये डोनेट थ्री इलेक्ट्रॉन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और यहाँ क्या करता है, डोनेट वन इलेक्ट्रॉन। तो जब भी आपको लीनियर आ जाए तो आप याद रखना कि लीनियर में आपको कितना इलेक्ट्रॉन देना है, आपको तीन इलेक्ट्रॉन। और जब भी बेंट आ जाए तो आपको बेंट में कितना इलेक्ट्रॉन देना है, तो बेंट में आपको एक इलेक्ट्रॉन देना है। तो लीनियर में तीन और बेंट में क्या हो गया आपको दो हो गया। चलिए अब एक एग्जाम्पल देखते हैं।
देखो एक एग्जांपल देखते हैं यहाँ पर हम, ऐसे है ये, यहाँ पे आ जाइए मॉलिब्डेनम, ये हो गया आपको यहाँ पर NO, ये दिखाई दे, चलो कोई ना, N डबल बॉन्ड O, और ये ऐसे है, ये देखो। तो आप बोलोगे सर यहाँ ठीक है आपकी बात समझ गए, तो यहाँ पर क्या होगा गौर से देखिए, तो यहाँ पर आपके पास क्या हो गया, तो आपके पास जरा गौर से देखिए, इसके पास 18 इलेक्ट्रॉन काउंट कीजिए। आप बोलोगे सर सबसे पहले तो क्या हो गया सर कि इसके काउंट कर लो, आप 5 इलेक्ट्रॉन इसके काउंट करो, ठीक है, इसका जो है 3 इलेक्ट्रॉन काउंट करो, इसका जो है आप 1 इलेक्ट्रॉन काउंट करो, और इसका जो है 3 इलेक्ट्रॉन काउंट करो। और मॉलिब्डेनम है तो मॉलिब्डेनम कितना काउंट करोगे, तो मॉलिब्डेनम क्या होता है आपको क्रोमियम के ग्रुप में आता है, क्रोमियम एस टू डी फोर होता है, तो ये भी एस टू डी फोर ही होगा सर, तो एस टू डी फोर यानी कि 6 इलेक्ट्रॉन। आप जोड़ दो सबको, तो देखो तो एन ओ का 3, इस वाले एन ओ का 1, इसका 3, इस वाले का 5, और इस मॉलिब्डेनम का क्या हो गया आपको 6। तो जरा चेक कर दो, 3 1 4 3 7, ठीक है, 7 5 12, 12 6 18, तो ये क्या हो गया 18 इलेक्ट्रॉन हो गए। क्या समझ गए इस बात को कि यहाँ पर क्या हो गया, ये 18 इलेक्ट्रॉन हो गया। अच्छा ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो जाएगा, तो ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगा भाई, बड़ा आसान है। ये एक ये क्या कर रहा है देखो, यहाँ पर एक इससे ये खींच रहा है, एक ये खींच रहा है, ठीक है, लेकिन ना तो ये खींच रहा है ना तो ये खींच रहा है, इसलिए दोनों में किसी पे कोई चार्ज नहीं है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। हालांकि ऑक्सीडेशन स्टेट आपसे मांग नहीं रहा है। ओके, जैसे कि हमारे पास एग्जाम्पल दिया हुआ है, सपोज करो कुछ एग्जाम्पल और देखते हैं। Question I R P P S three whole two C O C L, ये हो गया। इसमें क्या देखना है भाई, I R क्या, I R क्या हो गया, गौर से देखो तो I R कैसा होता है, तो इरिडियम हो गया, इरिडियम मतलब कोबाल्ट के नीचे, कोबाल्ट रोडियम इरिडियम, ठीक है, कोबाल्ट रोडियम इरिडियम। तो इसका मतलब इरिडियम क्या हो गया, cobalt S two D seven की तरह है, तो एस टू डी सेवन यानी नाइन, तो यही हो गया। पी पी एस थ्री के पास क्या होता है, 2 इलेक्ट्रॉन होगा, तो दो तीन दो दूनी क्या हो गया, 4 हो गया। सी ओ के पास 2 इलेक्ट्रॉन, लेकिन सी एल के पास 1 इलेक्ट्रॉन, कितना हो देखिए तो नौ चार तेरह, दो पंद्रह, तेरह नौ चार तेरह हो गया, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन आ गए, 16 इलेक्ट्रॉन। बोलिए आई बात समझ में। जैसे आपके पास एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे आपके पास दे दिया है R H P P S three whole three C L, count करो इसको, तो रोडियम के पास कितना हो गया, कोबाल्ट रोडियम, ठीक है, ये भी क्या हो गया आपको 9 ही होगा। पी पी एस थ्री के पास क्या है, दो तिया छः और एक क्लोरीन, तो क्या हो गया देखिए तो नौ छः पंद्रह एक सोलह, यहाँ भी क्या हो गया 16 इलेक्ट्रॉन ही हो गए। एक और क्वेश्चन देखिए, एक क्वेश्चन ये है आपके पास P T C L three सी टू एच फोर, और यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे माइनस आ गया। जरा चेक कीजिए तो P T C L three है। देखिए तो प्लेटिनम के पास क्या होता है, प्लेटिनम होता है कौन सा, निकेल प्लेटिनम पैलेटियम, ठीक है। तो क्या हो गया, निकेल निकेल आपको, हाँ तो प्लेटिनम हो गया क्या, एस टू डी एट होता है, एस टू डी एट का मतलब क्या हो गया, दस हो गया। अच्छा सी एल थ्री है, सी एल थ्री का मतलब तीन हो गए, और सी टू एच फोर, आपको सी टू एच फोर क्या कर रहा है, C two H four electron दे रहा है, तो सी टू एच फोर में कितना इलेक्ट्रॉन देगा, तो सी टू एच फोर तो कितना दे सकता है आपको electron, C two H four ज़्यादा ज़्यादा क्या देगा आपको, आ, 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 ये यहाँ पर आपको दो इलेक्ट्रॉन देगा सी टू एच फोर, ऐसे करके ये है ना, है ये करके क्या करेगा, दो दो इलेक्ट्रॉन दे देगा ये, और साथ में माइनस है तो माइनस भी तो क्या होगा, प्लस ही करना होगा ना। चेक कीजिए कितना वो दस तीन तेरह, तेरह तीन सोलह, तो यहाँ भी क्या हो गया आपको सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन ही यहाँ पर हुआ। तो हम लोग यहाँ पर क्या सीख रहे हैं, हम लोग ने न्यूट्रल एटम मेथड से हम लोग क्या कर रहे हैं, एटीन इलेक्ट्रॉन निकालने का जो है हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। चलो ओके आगे बढ़ते हैं। एक मिनट, हम्म ठीक है। जैसे कि हमारे पास एक क्वेश्चन है, गौर से देखिए, हमारे पास एक क्वेश्चन है, जैसे आपके पास एक ये दिया है पी बेंजीन बेंजीन ऐसे है, फिर पी में बेंजीन, एक और बेंजीन, और यहाँ हमारे पास है मेटल, तो ये इसको भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये इसको भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या होगा, मेटल पे कोई चार्ज नहीं होगा, फोर्स जो फॉर्मल चार्ज होगा वो क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। इसको क्या बोले, इसको बोलते हैं डी पी पी एम, ठीक है। ये क्या हो गया, डी पी पी एम। हाँ, डी पी पी एम का मतलब क्या हो गया, डाई, ये देखिए डाई हो गया, फिनाइल हो गया, डाईफिनाइल फॉस्फोमिथेन या मिथाइल, डाईफिनाइल, देखो डाईफिनाइल फॉस्फा, और ये क्या हो गया मिथाइल, डाईफिनाइल फॉस्फा मिथाइल। तो ये डी पी पी एम हो गया, मेटल को छोड़ के ये डी पी पी एम सिर्फ ये है, मेटल नहीं है, डी पी पी एम सिर्फ इसको बोला गया, ये है डी पी पी एम, ये है DPPM, ठीक है। चलिए इसका फॉर्मल चार्ज क्या हो गया, जीरो हो गया। अच्छा एक और देखते हैं, P, यहाँ पे क्या हो गया फाई, यहाँ पे क्या हो गया फाई, ये देखो P फाई फाई, और यहाँ पे क्या हो गया, फिर से वही काम करेगा, मेटल को देगा तो क्या होगा, फॉर्मल चार्ज जीरो होगा। इसका नाम क्या हो गया, DPPE। जहाँ क्या था डाई फॉस्फा फिना या डाई फिनाइल फॉस्फा मिथाइल था, यहाँ डाई फिनाइल फॉस्फा इथाइल हो गया। ये क्या हो गया, DPPE हो गया। ये इलेक्ट्रॉन तो चार देगा लेकिन फॉर्मल चार्ज क्या क्रिएट करेगा, जीरो, ठीक है। आई बात समझ में? तो इस तरह से क्या हो गया आपको यहाँ पर कि इस तरह से आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। चलिए ओके आगे बढ़ते हैं। यहाँ से सपोज कीजिए आपके पास एक क्वेश्चन दे दिया, आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन दे दिया। क्या क्वेश्चन है भाई, I R D P P E whole two, और यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे प्लस हो गया। तो ज़रा चेक कीजिए तो यहाँ पर हो गया इरिडियम, यहाँ ऐसे, यहाँ ऐसे, यहाँ ऐसे, देखिए इसको इस तरह से दे दिया गया, यहाँ P, यहाँ फाई, यहाँ फाई, यहाँ P, यहाँ फाई, यहाँ फाई, और यहाँ से क्या हो गया ऐसे जुड़ गया। यहाँ भी क्या हो गया P, यहाँ P, यहाँ फाई, यहाँ फाई, और यहाँ भी क्या हो गया फाई, और यहाँ भी क्या हो गया फाई, और इस तरह से क्या हो गया जुड़ गया। और यहाँ पे कौन सा चार्ज हो गया, यहाँ पर आपको यहाँ प्लस चार्ज हो गया। अब जरा गौर से चेक कीजिए तो इरिडियम को कितना इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, हमको इन सबसे कोई मतलब नहीं है, इतना बड़ा स्ट्रक्चर से कोई, हमें इतना से मतलब बस कि इसको दो दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ भी, टोटल आठ इलेक्ट्रॉन मिल रहा है। इरिडियम में कितना होता है, इरिडियम कोबाल्ट के ग्रुप का है, S two D seven, cobalt rhodium iridium. तो क्या हो गया इरिडियम, आपको पता होना चाहिए सब इरिडियम कहाँ है, इरिडियम का इलेक्ट्रॉन कितना है, तो एस टू डी सेवन होता है, ठीक है। तो एस टू डी सेवन इसका हो गया, एस टू डी सेवन, और इरिडियम के कारण इसको चार दो दो चार दो छः दो आठ, आठ अलग से मिला। तो इसका पास गौर से देखिए ना, एस टू डी ए के इरिडियम क्या हो गया, ये नाइन हो गया, चारों साइड से इसको आठ मिला, और ऊपर से देखिए प्लस वन है, तो प्लस वन का मतलब क्या होगा, एक घटाना होगा, तो नौ आठ सत्रह माइनस एक बराबर सोलह इलेक्ट्रॉन। आपको एक चीज़ मैं बता ही देता हूँ, आपको शायद पता नहीं होगा, गौर से देखिए, ये scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, ठीक है, कोबाल्ट, निकेल, कॉपर, जिंक, है ना। देखिए ये हो गया आपको स्कैंडियम के नीचे कौन हो गया आपको स्कैंडियम, देखिए स्कैंडियम नीचे हो गया वाइट्रियम, उसके नीचे हो गया लेंथनम, टिटेनियम के नीचे क्या हो गया आपको जिरकोनियम, हैफनियम, वेनेडियम के नीचे कौन है आपको नायोबियम, टेंटलम, ठीक है। उसके बाद आपको क्या हो गया क्रोमियम के नीचे क्या है मोलिब्डेनम, टंगस्टन, मैग्नीज के नीचे कौन है टेक्नीशियम, रेनियम, आयरन के नीचे कौन है आपको रुथेनियम, ऑस्मियम, कोबाल्ट के नीचे कौन है आपको रोडियम और ये इरिडियम, निकेल के नीचे कौन है पैलेडियम और ये प्लेटिनम, कोबाल्ट के नीचे क्या है आपको सिल्वर और क्या हो गया गोल्ड, जिंक के नीचे कौन है आपको कैडमियम और क्या हो गया यहाँ मरकरी, ठीक है, जिंक कैडमियम मरकरी। ये आपके पास एग्जांपल है, जरा गौर से देखिए इसका ये क्या हो गया आपको, ये थर्ड है, थर्ड बी, ये फोर बी लिख सकते हैं, थर्ड बी, फोर बी, यहाँ पे फाइव बी, यहाँ सिक्स बी, यहाँ क्या हो गया सेवन बी, ये तीनों मिलके किस में हो गए, ये तीनों मिलके एट बी में हो जाते हैं, किसमें आपको हो जाते हैं एट बी में। ये वाला हो गया वन बी, ये वाला कौन हो गया आपको टू बी, ठीक है। आगे देखते हैं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए, ये क्या हो गया आपको, ये इसका हो गया आपको क्या एस टू डी वन, इसका क्या हो गया एस टू डी टू, इसका क्या हो गया एस टू डी थ्री, इसका क्या हो गया एस टू डी फोर, इसका एस टू डी फाइव, इसका एस टू डी सिक्स, इसका एस टू डी सेवन, इसका क्या हो गया एस टू डी एट, इसका क्या हो गया एस टू डी नाइन और इसका क्या हो गया एस टू डी टेन, ठीक है। तो ये सारे जो हो गए ये आपको इस तरह से देखना है, ठीक है, और यहाँ पर आपका सारा हो जाएगा। ओके चलिए ठीक है, तो आपको ये सब बातें आपको समझ में आ रही होगी कि हमने यहाँ पर कैसे कैसे किया और ये बात आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो रही होगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ से और आगे देखते हैं। अच्छा हाइड्रोजन कितना इलेक्ट्रॉन देता है भाई, तो हाइड्रोजन तो आपको हमेशा याद रखिएगा एक ही इलेक्ट्रॉन देगा ना। हाइड्रोजन क्या करेगा, एक ही इलेक्ट्रॉन देगा। सी एस थ्री भी क्या करेगा, एक ही इलेक्ट्रॉन देगा, है ना, क्योंकि जो एक बॉन्ड बना रहा है वो एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, जो दो बॉन्ड बनाएगा वो दो इलेक्ट्रॉन देगा, ठीक है, बड़ा सिंपल है। ओके इसका मतलब ये है कि आपके पास जैसे गौर से देखिए, अगर आपके पास इस तरह से हो, हम्म, ये सब चीज़ें आप समझ चुके हैं, एक बार दोबारा से बस देखते चलिए। एम एक्स, ठीक है, एम एक्स एम आपके पास है, एम एक्स एम एम, तो भाई पहला बॉन्ड रियल है जिसके कारण क्या आएगा, प्लस माइनस आएगा, बाकी सब क्या है, कोऑर्डिनेट है। पहला बॉन्ड ही रियल है, बाकी सब क्या है आपका कोऑर्डिनेट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये सब आपको मैं बता चुका हूँ। चलिए ये मेटल था, मेटल से एन आर थ्री जुड़ा, कुछ नहीं, कोवेलेंट बॉन्ड है, कोई चार्ज नहीं आएगा। लेकिन इसी मेटल से अगर एन आर थ्री के बदले एन आर टू जुड़ गया, इसका मतलब चार्ज आएगा प्लस वन, और यहाँ पे क्या हो गया आपको माइनस वन, ठीक है, यहाँ पर चार्ज क्या हो जाएगा, यहाँ पर चार्ज आपको आ जाएगा। ओके एक बॉन्ड देखते हैं, एक स्ट्रक्चर देखते हैं। यहाँ पर क्या हो गया ना कि ये रहा आपको टंगस्टन, ये रहा कार्बन, कार्बन से ये ऐसे लगा हुआ है, और टंगस्टन में ऑक्सीजन ऐसे लगा हुआ है, फिर टंगस्टन में ऑक्सीजन और फिर ऐसे लगा हुआ है, फिर टंगस्टन में एक और ऑक्सीजन और फिर ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, ये तीन चीज़ें हैं। अब इसके पास ज़रा गौर से देखिए क्या हो गया, टंगस्टन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए। अब देखिए यहाँ पर तो टंगस्टन के पास इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो आप बोलो सर टंगस्टन में क्या होता है, क्रोमियम ग्रुप के नीचे आता है, chromium S two D four, तो एस टू डी फोर का मतलब सिक्स इलेक्ट्रॉन यहाँ हो गया, एक एक एक, तो तीन बॉन्ड हो गया, तीन इलेक्ट्रॉन इधर एक एक एक, तीन बॉन्ड के लिए तीन हो गया, हो तो गया छः तीन नौ तीन बारह, तो यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, बारह हो गए। कौन सी बड़ी बात है इसमें, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, तो आपके पास ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, सिंपल जोड़ते चलिए आप अपना। ओके ठीक है, यहाँ से और आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर बोल रहा है कि कौन सा स्टेबल है, तो भैया जिसके पास 18 इलेक्ट्रॉन है वो स्टेबल है, जिसके पास 17 इलेक्ट्रॉन है उसको चाहिए इलेक्ट्रॉन, जिसके पास 17 है वो क्या हो गया, उसको चाहिए, यानी इसको वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो खींचेगा तो दूसरे से खींचेगा ना, तो दूसरे से खींचेगा तो दूसरे को ऑक्सीडाइज कर देगा, इसलिए वो क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। बात को समझिए, सपोज कीजिए किसी के पास 17 इलेक्ट्रॉन है तो उसको तो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो चाहिए तो किसी और से खींचेगा ना, तो जिससे खींचेगा वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा। इसका मतलब वो अपने कारण किसी और को ऑक्सीडाइज कर दिया, तो वो बेसिकली क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। या मान लीजिए किसी के पास 19 इलेक्ट्रॉन है, यानी मतलब 17 है, 16 है, तो एक ही बात हुआ ना, ऑक्सीडाइजिंग हो गया। अब मान लो कि 19 हो गया, 20 हो गया, तो क्या हो जाएगा, इसके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो ज़्यादा है तो ये देगा इलेक्ट्रॉन, ये किसी को क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। तो जब किसी को डोनेट करेगा तो किस कैटेगरी में आएगा ये, ये रिड्यूसिंग एजेंट की कैटेगरी में आएगा। बाकी जिसके पास 18 इलेक्ट्रॉन है वही क्या होगा आपका, स्टेबल होगा, और जिसके पास 18 इलेक्ट्रॉन नहीं है वो स्टेबल नहीं होगा, वो ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग की कैटेगरी में आएगा। आप बात समझ रहे हैं? जिसके पास 18 है वो तो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन अचीव कर लिया, जिसके पास 17 है, 16 है, उसको और इलेक्ट्रॉन चाहिए तो वो बाहर से खींचेगा, इसलिए किसकी तरह बिहेव करेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। जिसके पास 19 है, 20 है, उसको 18 पूरा करने के लिए छोड़ना होगा इलेक्ट्रॉन, मतलब किसी और को रिड्यूस करेगा, तो क्या हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। चलिए ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है B E C P two, B E C P two. गौर से देखो तो बेरिलियम के लिए क्या हो गया, एस टू डी टू क्या होता है, एस टू पी फोर होता है ना बेरिलियम, ठीक है। बेरिलियम क्या हो गया, एस टू पी फोर नहीं, आपको एस टू पी टू होता है, आपको वन हाइड्रोजन हीलियम लिथियम बेरिलियम तो सिर्फ एस टू होता है, हाँ जी। तो एस टू पी टू इसके पास दो हो गया, सी पी टू, तो सी पी टू मतलब क्या हो गया, पाँच दूनी दस हो गए, तो कितने इलेक्ट्रॉन आ गए इसके बाद, बारह हो गए, तो बारह का मतलब स्टेबल तो नहीं होगा ये। दूसरा देखिए ये रहा beryllium eta two C P, यहाँ पे क्या हो गया ईटा थ्री सी पी, जरा चेक कीजिए तो इसको क्या हो गया, तब बोल लो कि बेरिलियम है sir, beryllium S two S two होता है ना, one S two two S two, तो क्या हो गया, बाहर में दो ही इलेक्ट्रॉन है, eta two C P, eta two C P का मतलब क्या हो रहा है कि सी पी दो जगह से इलेक्ट्रॉन दे रहा है। सी पी क्या कर रहा है आपको, सी पी दो जगह से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो सी पी अगर दो जगह से इलेक्ट्रॉन देगा तो कितना हो जाएगा इसके पास, तो सी पी दो जगह से इलेक्ट्रॉन देगा तो दो जगह से इलेक्ट्रॉन दिया तो दो इलेक्ट्रॉन हुआ, दो बॉन्ड बनाया, तीन जगह से इलेक्ट्रॉन देगा तो तीन बॉन्ड बनाया, तो कितना हो गया, गौर से देखिए तो, तो आपके पास हो गया कितना, आपको दो दो चार तीन सात हो गए इसके पास, ठीक है, कितने हो गए इसके पास आपको सात हो गए, ठीक है। चलिए जैसे आपके पास एक एग्जांपल दे दिया आपको C P F E C O P P S three C F two, यहाँ बंद कीजिए, और यहाँ क्या हो गया आपको बी एफ फोर हो गया। अगर ऐसा आपके पास तो क्या होगा, देखिए तो सी पी के पास कितना इलेक्ट्रॉन हो गया, सी पी के पास पाँच, एफ ई के पास एस टू डी सिक्स यानी कि आठ, सी ओ के पास कितना हो गया दो, पी पी एस थ्री कितना हो गया दो, सी एफ टू के पास कितना होगा दो, यहाँ देखिए बी एफ फोर माइनस है तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात क्या होगा, प्लस होगा, तो माइनस अगर प्लस है तो इसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो क्या होगा आठ पाँच तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, दो उन्नीस और माइनस एक बराबर क्या होगा एटीन इलेक्ट्रॉन। ये स्टेबल है।
ठीक है, आई बात समझ में। अब इसी पे क्या है, इसी पे क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे भाई, आपको बोला जाएगा कि एक एग्जाम्पल दिया है R E B R C O whole N, और आपसे पूछा गया कि एन इज इक्वल टू कितना है, एन आपसे पूछा गया। तो आप बोलोगे रेनियम है, रेनियम क्या हो गया आपको, ये मैग्नीज के नीचे होता है ना, मैग्नीशियम टेक्नीशियम रेनियम, तो ये एस टू डी फाइव है सर, तो सात हो गए इसके पास। ब्रोमीन के लिए एक इलेक्ट्रॉन, सीओ के लिए हमें नहीं पता है कितना, सीओ का तो टू होता है, लेकिन टू से कितना होगा, एन होगा। और सर ये कायदे से ये एटीन हो जाएगा, दिया हुआ है, मान लो दे दिया, स्टेबल है, ये क्या दिया हुआ है, स्टेबल एटीन इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है ये। तो क्या होगा, देखो से देखिए तो सात एक आठ plus two N is equal to क्या हो गया अट्ठारह, तो two N is equal to क्या हो गया आपको दस, तो एन इज इक्वल टू क्या हो गया आपको फाइव, यानी आपके पास सी ओ हॉल क्या होगा, हॉल फाइव होगा। आप चेक करके देख लीजिए, अगर एन का वैल्यू क्या हो फाइव होगा। देखो तो रेनियम के लिए क्या निकला सात, ब्रोमीन के लिए एक, सी ओ कितना हो गया दो पाँच छः दस, हो गया अठारह। बोलो हाँ या ना। ओके, एक एग्जाम्पल और दे दिया आपको, एग्जाम्पल आपको दे दिया जैसे कि यहाँ दे दिया आपको कि N A two O S, N A two O S C O whole four, और यहाँ पर दे दिया आपको माइनस एक्स, तो एक्स का वैल्यू आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है, एक्स का वैल्यू यहाँ पर आपको क्या कर रहा है पूछा जा रहा है। तो आप बोलोगे ठीक है सर चेक करते हैं। आपको पता है सर यहाँ पर सोडियम को, सोडियम को हटाने से क्या मतलब आपको, सोडियम को हटाओ जरा चेक करो यहाँ पर, हमें तो इसमें चेक करना है ना। ऑस्मियम है, ऑस्मियम कितना हो गया भाई आपके पास, कौन से ग्रुप में आता है ऑस्मियम, ये तो फिर आयरन में आता है, आयरन रुथेनियम ऑस्मियम। तो एस टू डी सिक्स के कारण कितना हुआ आठ यहाँ आया, सी ओ में क्या हुआ चार दूनी आठ यहाँ आ गया। अच्छा ये माइनस एक्स है, तो जो भी हमें नहीं, माइनस एक्स का मतलब क्या करना होगा, प्लस करना होगा ना, तो इज इक्वल टू क्या हो गया एटीन हो गया। अब देखो तो आठ दूनी सोलह, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, यहाँ जाके क्या हो गया दो आ गया ना, तो x is equal to minus two है तो टू को रख दो, तो क्या हो गया हमारे पास structure N A two O S C O four और यहाँ क्या हो गया माइनस टू। बोलो समझे बात को, ठीक है, कुछ जल रहा है, चलो ठीक है। तो इस तरह से क्या हो गया कि हमने इसको भी आपको कंप्लीट कर लिया। और भी एग्जाम्पल देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर, जैसे कि देखिए एग्जाम्पल देखिए, R U C O whole four S I M E three, यहाँ पे क्या हो गया आपको जेड हो गया। देखो तो रुथेनियम कितना हो गया, रुथेनियम के लिए एट हो गए, सी ओ हॉल फोर के लिए एट हो गए, ठीक है। S I M E three आपको याद है कि S I M E three कितना बॉन्ड बनाता है, एक बॉन्ड बनाता है, तो इसके लिए भी क्या हो गया, एक हो गए। और क्या हो गया भाई, हमें जेड है, जेड को कम करो, जेड को ऐसे ही लिखो, पता चल जाएगा अपने अभी अपने आप। तो जेड कितना है आपको देखो तो एक्स आठ आठ सोलह एक सत्रह, तो जेड इज इक्वल टू क्या होगा, ये उस पार जाके चला गया तो क्या होगा अठारह माइनस सत्रह बराबर क्या हो गया एक। तो यहाँ पर आप जेड को प्लस किए हो, आप जेड को यहाँ पर क्या किए हो, प्लस किए हो, इसका मतलब ये जो जेड है ये कितना है, अगर आप जेड को यहाँ पर प्लस करोगे तो इसका मतलब क्या निकला है यहाँ पर, ये माइनस में निकला, तभी तो आप इसको प्लस किए हो। तो यहाँ पर जेड का वैल्यू क्या आया, माइनस वन। नहीं समझे बात को? अरे भाई मेरे, तुम प्लस कब करते हो किसी चीज़ को, जब माइनस होता है। अगर तुम इसी को माइनस कर देते तो ये फिर पता चलता यही माइनस आ जाता, तो ऑटोमेटिकली ऐसे भी माइनस यहाँ पर आ जाता। नहीं समझ रहे बात को? तुमने ऐसे क्या किया कि तो आपको ये पता है कि भाई जो भी चार्ज होगा सर, माइनस होगा तो प्लस होगा, प्लस होगा तो माइनस होगा। मान लो हमने यहाँ प्लस किया तो ऑटोमेटिक माइनस होगा। और मान लो अगर यहीं पर इसको माइनस कर देते हैं हम, देखो eight plus eight plus one, अब minus Z is equal to eighteen, तो क्या हो जाता, देखो तो ये तो सत्रह हो गए, सत्रह minus Z is equal to eighteen, तो जेड तो वैसे भी क्या आ जाता आपको, जेड आपको वैसे भी देखो, देखो सत्रह आठ आठ इधर से माइनस तो माइनस वन आ जाता, तो भी आप ऐसे डायरेक्टली रख देते आप इसको, ठीक है। तो जेड का वैल्यू क्या हो गया आपको यहाँ पर माइनस वन आ गया, समझ रहे बात को, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से हमने देखा कि हाँ भाई जेड का वैल्यू यहाँ पर इस तरह से माइनस वन आ रहा है, ठीक है। और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, एक एग्जाम्पल और देख लें। एग्जाम्पल हमारा है, देखो C P C O whole two F E P H C triple bond C, ये एच, और यहाँ पे क्या हो गया, जेड हो गया। तो देखो तो क्या हो गया, सी पी कितना हो गया, सी पी हो गया आपका पाँच, सी ओ क्या हो गया दो गुना दो, एफ ई कितना हो गया आपको आठ। इसके लिए ये कितना इलेक्ट्रॉन भैया, ये तो पाई बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन दे रहा है ना, तो ये कितना इलेक्ट्रॉन देगा, तो ये तो बस दो ही इलेक्ट्रॉन देगा। अच्छा ये जेड है तो प्लस जेड कर दो, इज इक्वल टू क्या कर दो, एटीन कर दो। ये जेड है, ये टू है, ध्यान रखना। पाँच दो दूनी देखो पाँच चार नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस प्लस जेड बराबर क्या हो गया, अट्ठारह हो गया। तो जेड इज इक्वल टू क्या हो गया, माइनस वन हो गया। तो जो जेड यहाँ माइनस वन दिख रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कितना होगा, ये कम करना होगा ना, तो यहाँ पे क्या होगा आपको प्लस आ जाएगा। कितना हो जाएगा यहाँ पर, तो जेड इज इक्वल टू क्या हो गया, प्लस वन। बोलो अब चेक करके देख लो, देखो ना सी पी पाँच, पाँच चार नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, अब प्लस है तो क्या हो गया माइनस कर दे, उन्नीस माइनस एक बराबर अठारह, ठीक है। चलिए एक लास्ट एग्जाम्पल कर लेते हैं हम लोग। लास्ट एग्जाम्पल क्या है आपका, eta three C three H three ठीक है, eta three C three S three है, यहाँ कौन ईटा फाइव सी पी, और यहाँ क्या है एम सी ओ, और यहाँ कौन सा चार्ज है आपको माइनस चार्ज है। तो एम इज इक्वल टू पूछ रहा है कितना हुआ, देखो तो eta three C three S three है, इसका मतलब कितना हुआ तीन गुना एक, ऑब्वियसली बात तीनों इलेक्ट्रॉन देगा। अच्छा सी ईटा सी फाइव क्या हो गया, सी पी का क्या हो गया पाँच हो गया, मेटल का नहीं पता हमें, हमें मेटल पूछ रहा है। सी ओ के लिए आपको पता है सी ओ के लिए क्या होगा आपको, सी ओ कितना इलेक्ट्रॉन देगा, तो सी ओ इलेक्ट्रॉन देगा दो, सी ओ कितना इलेक्ट्रॉन देगा दो, और माइनस है तो माइनस को क्या करना होगा आपको, यहाँ प्लस करना होगा, इज इक्वल टू अठारह है तो एन एक्स का वैल्यू निकालना है। तो जरा देखो तो तीन एक तीन पाँच आठ दो दस एक ग्यारह, तो एक्स इज इक्वल टू अठारह माइनस ग्यारह बराबर क्या हो गया सात हो गया। तो सात का मतलब क्या हो गया एस टू डी फाइव हो गया ना, और एस टू डी फाइव का मतलब क्या हो गया आपके पास मैग्नीज हो सकता है, टेक्नीशियम हो सकता है, रेनियम हो सकता है, क्योंकि तीनों में क्या एस टू डी फाइव ही है। अब आपको जो भी ऑप्शन देगा चुन लेना, मान लो आपके एक मैग्नीज दिया होगा, आयरन दिया होगा, कोबाल्ट दिया होगा, रोडियम दिया होगा, तो पहचान लोगे कि सर मैग्नीज है, है ना, समझ। अब ऐसा नहीं करेगा कि मैग्नीज टेक्नीशियम रेनियम तीन दोनों में से तीन में से तो कोई दो दे देगा, ऐसा नहीं करेगा वो, डोंट वरी। चलिए एक क्वेश्चन देखिए, पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारे पास, ये रहा एम, ये रहा एक्स, ये रहा जेड, और ये है हमारा compound M C O whole X Z minus, ठीक है। देखो क्या दिया है, यहाँ दे दिया है एम दे दिया है टिटेनियम, एग्जाम्पल वन में एम दे दिया टिटेनियम, एक्स दे दिया है सिक्स और जेड दे दिया है वन, ठीक है। जेड क्या दे दिया आपको वन दे दिया है, जोड़ो कितना होगा, इसका मतलब ये है कि टिटेनियम सी ओ सिक्स और जेड इक्वल टू वन, तो वन माइनस है, कितना इलेक्ट्रॉन होगा देखो तो इस टिटेनियम हो गया कितना, scandium titanium S two D two, तो डी टू मतलब क्या हो गया चार हुए ना, कोबाल्ट कार्बो कार्बोनाइल है छः दूनी बारह और माइनस वन है तो क्या हो गया एक जुड़ गया, तो क्या हो गया टोटल पंद्रह हो गया ना। कितना इलेक्ट्रॉन हो गया आपको देखो बारह नहीं बारह चार सोलह एक सत्रह, सॉरी सत्रह इलेक्ट्रॉन हो गया देखो। चलो हमने क्या किया, यहाँ पर टिटेनियम के बदले रखा कोबाल्ट, एक्स को कर दिया चार, यहाँ पे कितना कर दिया हमने, यहाँ पे आपको क्या हो गया कि ये हो गया आपको ये दो कर दिया हमने इसको, तो देखो तो क्या हो गया कोबाल्ट, ठीक है, यहाँ पे क्या हो गया C O whole four two minus, देखो तो कितना हुआ कोबाल्ट हो गया एस टू डी सेवन, तो डी सेवन का मतलब क्या हो गया नाइन हो गया ना, सी ओ हॉल फोर चार दूनी आठ हो गया ना, और माइनस टू तो क्या कर दो प्लस टू कर दो, तो आठ दो दस नौ उन्नीस, तो ये उन्नीस हो गया। जो सत्रह है, सत्रह क्या था भाई मेरे, सत्रह क्या था, तो सत्रह इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया, जो उन्नीस हो गया तो इलेक्ट्रॉन देगा तो क्या हो गया रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। अच्छा ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ वेनेडियम देते हैं, यहाँ छः लिखते हैं और यहाँ क्या लिखते हैं एक लिखते हैं, तो क्या हो गया गौर से देखो तो वी C O whole six one minus. क्या हो गया गौर से देखो तो वेनेडियम कितना हो गया, स्कैंडियम टिटेनियम वेनेडियम, तो वेनेडियम तीन पे होता है ना, स्कैंडियम टिटेनियम वेनेडियम, तो तीन मतलब एस टू डी थ्री पाँच। कोबाल्ट क्या हो गया, कार्बोनाइल है तो कार्बोनाइल छः है तो छः दूनी बारह और एक जुड़ गया तो कितना पाँच बारह पाँच सत्रह एक अट्ठारह, भाई ये तो बिल्कुल स्टेबल हो गया। और आ जाओ, ये रहा मॉलिब्डिनम, ये रहा पाँच और ये रहा एक, तो एम ओ सी ओ हॉल क्या हो गया फाइव और यहाँ पे क्या हो गया वन माइनस। जरा चेक करो तो इसको, मॉलिब्डिनम कितना है भाई, तो मॉलिब्डिनम कितना हो गया आपके पास, देखो क्रोमियम मॉलिब्डिनम होता है तो chromium S two D four होता है ना, तो ये भी एस टू डी फोर होता है, छः, ये पाँच दूनी दस और ये क्या हो गया आपको माइनस वन तो प्लस वन हो गया, तो छः दस सोलह और एक सत्रह, तो ये वन सेकेंड क्या हो गया आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो आपको चूज करना था इसमें कौन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है कौन रिड्यूसिंग एजेंट है, और वो आप लोगों ने अच्छे से चूज किया और आपको अच्छे से समझ में आया। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो इसको हम लोग जो है नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो हम लोग ने यहाँ पर सारे कॉन्सेप्ट किए अच्छे से, ठीक है, तो सारा कुछ आपको समझ में आया होगा अच्छे से, ठीक है। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आपको यहाँ कोई भी डाउट होगी तो आप अपने डाउट को क्लियर कीजिए, अपने डाउट को रुक छोड़ना नहीं है, ठीक है। जो भी डाउट्स हों उस डाउट को आप अच्छे से क्लियर कीजिए, विदाउट डाउट क्लियर को किए आप आगे मत बढ़िए, ठीक है। तो ओके, आप लोगों को जो भी OMC है बहुत अच्छे से करवाई जा रही है, इसमें सारे क्वेश्चंस भी आपको करवाए जा रहे हैं और जितने भी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो यहाँ पर आपको सारे करवा दिए जाएंगे, ठीक है। ओके, तो फिर ठीक है डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye.